अगर आपके पास Vivo T3 Pro 5G Mobile और आप उसमें power button से switch off नहीं कर पा रहे हो यानि कि जब भी power button को press करते हो तो इस तरीके से google का assistant आ जाता है तो इस problem को कैसे fix करना है चलिए मैं आपको बता जाता हूँ तो power button से switch off करने के लिए simply phone के setting में आना है और phone के setting में आने के बाद आपको क्या करना है नीचे के तरफ स्कॉल करके आ जाना है और यहाँ पर आपको option मिल जाएगा shortcut and accessibility इस पर click करना है इस पर click कर जाना है तो आपको प्रेस and hold power button इस पर जाना है और यहाँ पर आपको फिट से press and hold power button पर जाना है अब यहाँ पर दो option मिलेंगे enable the power menu को select कर देना है उसके बाद आपको back आना है अब आप power button को press करके देखिए तो आपके पास power off और restart दोनों ही options आ जाएंगे